किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम Aalu Ki Kheti के बारे में बात करेंगे। आलू के कंद का आकार कैसे बढ़ा सकते हैं, आलू के कंदों की संख्या कैसे किसान भाई ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हैं। किसान भाइयों Aalu Ki Kheti से अगर आप ज़्यादा उत्पादन लेना चाहते हैं तो सबसे ज़रूरी है कि जो आलू का कंद है वो मोटा और वजनदार हो और प्रति पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा आलू निकले। इसके लिए कुछ ऐसे खाद है जिनका प्रयोग किसानों को करना चाहिए जिससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट किसानों को मिलता है। आलू के कंद के आकार को किसान भाई आसानी से बढ़ा सकते हैं। किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, इस वीडियो को अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों आलू की बुआई अगेती भी की जाती है और किसान भाई पचेती आलू की फसल भी लगाते हैं। अगेती जहां पर आलू की बुआई होती है वहां पर आलू की फसल में कंद बनना शुरू हो चुका है और जहां पर पचेती बुआई होती है वहां पर भी आलू की फसल 30, 35 या 40 दिन के आसपास पहुंच चुकी है। किसान भाइयों वेराइटियों के अनुसार आलू की फसल में अलग-अलग समय पर कंद बनना शुरू होता है, लेकिन आलू में जब कंद बनना शुरू होता है उसी समय से आपको आलू की फसल की देखरेख करना चाहिए। आवश्यकता अनुसार आलू की फसल में आपको सिंचाई वगैरह करना चाहिए। इसके अलावा आलू की फसल एकदम स्वस्थ होना चाहिए। इसके लिए आप आलू में मुख्य रूप से फंगीसाइड का समय-समय पर प्रयोग करें, क्योंकि आलू की फसल में झुलसा रोग या ब्लाइट संबंधी समस्याओं का अटैक सबसे ज़्यादा होता है। इसी के साथ आप किसी भी अच्छे कीटनाशक और फंगीसाइड का प्रयोग आवश्यकता अनुसार करते रहे। अगर आलू का पौधा एकदम स्वस्थ रहेगा तो आलू का जो आलू ज़मीन में बनते हैं उनका विकास अच्छे से होगा, कंदों की संख्या ज़्यादा होगी। ये काम आप शुरुआत में ही कर सकते हैं। अब बात आती है कि आलू के कंदों की संख्या को किसान भाई किस प्रकार से बढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों आलू में जब कंद बनना शुरू हो जाते हैं, यानी कि पौधे की जड़ों के अंदर आलू बनना शुरू हो जाते हैं, उस समय पर आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास का प्रयोग कर सकते हैं। इनमें मुख्य रूप से फास्फोरस और पोटास की मात्रा पाई जाती है। दोनों ही कई सारे फायदे आलू की फसल में करते हैं। फास्फोरस एक प्रकार से पौधे की ग्रोथ को बढ़ाता है, पौधे के तने को मजबूत बनाता है, पौधे में पोषक तत्वों का संचार करता है। पोटास का काम है कंद को मोटा और वजनदार बनाना, जिससे होता यह है कि जो आलू का कंद है उसका वजन बढ़ता है, कंद का आकार बढ़ता है, कंदों की संख्या बढ़ती है। इसी के साथ आप बोरोन 20% का प्रयोग भी कर सकते हैं। आलू में कंद बनते समय इन चीज़ों का अगर आप स्प्रे के माध्यम से प्रयोग करते हैं काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हैं।
एक एकड़ में एक किलोग्राम एन पी के जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास का किसान भाई प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ 150 से 200 ग्राम बोरोन का प्रयोग आप कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। इसके अलावा आलू में कंद बनते समय आप कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें नाइट्रोजन के साथ आपके खेत में कैल्शियम की पूर्ति हो जाती है, जिससे पौधे की ग्रोथ बढ़ती है, पौधे में हरापन आता है। कैल्शियम एक प्रकार से कंद को मोटा और मजबूत बनाने का काम करता है। इससे भी आपके आलू की फसल में फ़ायदा मिलता है और आलू का कंद बड़ा वजनदार बनता है। तो आलू में कंद के आकार को बढ़ाने के लिए किसान भाई ये काम कर सकते हैं, जिससे किसानों को काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आलू का जो कंद है वो भी मोटा वजनदार बनेगा और किसान भाई Aalu Ki Kheti से ज़्यादा उत्पादन ले पाएंगे। किसान भाइयों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।